अपने देश में बार बार ये कहा जाता है कि भारत की शिक्षा की परंपरा जो है, ये बहुत प्राचीन है। कब से शुरू हुआ पता नहीं है, हमारे एक प्रोफेसर कहते थे, पाँच हज़ार वर्ष पहले भी भारत में शिक्षा और परीक्षाएँ कैसे होती थी, इसके रिकॉर्ड्स उपलब्ध हैं। और विश्व भर के लोग भारत के एक शिक्षा का आजकल के वास्ते कहना कहना है तो एजुकेशनल डेस्टिनेशन ये भारत रहा है। इतने विश्वविद्यालयों में हज़ारों की तादाद में विश्व भर के विद्यार्थी यहाँ आए, कई लोग यहाँ शिक्षक प्राध्यापक बनकर आए और यहाँ से अपने देश में लौटकर जिस शिक्षा के कारण लौकिक और पारमार्थिक जीवन मूल्य और जीवन चलाने की आजीविका के दृष्टि से सीखने वाली बातें, इन सारी बातों को यहाँ से सीख के गए। इसलिए यहाँ हम कह सकें एतद्देश प्रसूतस्य सकाशाद अग्रजन्मना संसम चरित्रं शिक्षेरन पृथिव्या सर्वमानवा, ये कहने के एक सामर्थ्य, एक आत्मविश्वास इस देश के लोगों को इसीलिए प्राप्त हुआ क्योंकि ऐसे करने का प्रत्यक्ष अनुभव यहाँ के समाज को, यहाँ के विश्वविद्यालयों को, यहाँ के शिक्षाविदों को प्राप्त था। स्वतंत्रता के आंदोलन के दौरान भी एक तरफ स्वतंत्रता आंदोलन चल ही रहा था, लेकिन शिक्षा के बारे में भारत में उस समय भी बहुत आग्रहपूर्वक इस आयाम को, जीवन के इस महत्वपूर्ण क्षेत्र के बारे में कितने लोगों ने ध्यान दिया। लोकमान्य तिलक जी के साथ कार्य कर रहे थे अगरकर पुणे में विश्वविद्यालयों के बारे में सोचे, सावित्रीबाई फुले महिला शिक्षा के बारे में सोचे, डीएवी शुरू हुए, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय महामना मालवीय जी ने प्रारंभ किए, रामकृष्ण ने स्कूल शुरू किए, कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन प्रारंभ किए, दक्षिण भारत में देशीय विद्याशाला वगैरह प्रारंभ हुए, मैसूर यूनिवर्सिटी के विवेकानंद जी कहने के कारण इंडियन ऑफ साइंस के प्रारंभ हुआ बेंगलुरु में, जिसके लिए महाराजा ने स्वयं सब प्रकार की सहायता की। देश के विभिन्न भागों में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान शिक्षा के बारे में बहुत, यानी भारत की शिक्षा होनी चाहिए। एक तरफ अंग्रेजी शिक्षा, पश्चिम की शिक्षा, इसमें अध्ययन किए हुए लोगों ने इन सारे बातों को ध्यान में रखकर एक, जैसे महर्षि अरविंदो ने कहा है, भारत में अंग्रेजों के राज के कारण जो हमें संकट झेलना पड़ा, स्वातंत्र हम खोए, गुलाम हो गए, वो एक कहानी है ही, हम सब जानते हैं। एक दूसरे भी हुआ, कई कई लोगों ने कहा है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने भी शिक्षा के बारे में, उन्होंने जो एजुकेशनल चेंज के बारे में उनकी भाषण है, उनके एजुकेशनल थॉट के बारे में श्यामा प्रसाद मुखर्जी के एक ग्रंथ ही है। तो उस सारे में उन्होंने ये कहा है कि जब पश्चिम के लोगों के साथ भारत के शिक्षित लोगों के जब संपर्क आया, इन सारे उनसे कई आयाम भी खुले। स्वातंत्र के, मानवाधिकार के कई आधुनिक जगत के जो अवधारणाएँ हैं, उसको समझकर उनको उनके भाषा में ही बताने के लिए एक आत्मविश्वास और ज्ञान प्राप्त किए हुए लोग इस देश के अंदर तैयार हुए। और दुनिया में एक इस संपर्क से हम लोग कई नई बातों को देखे समझे भी हैं। तो इसलिए अंग्रेजों ने बहुत सारे गलतियां की हैं, जिसके कारण हमको यहाँ यहाँ के शिक्षा प्रणाली को उन्होंने नष्ट किया। धर्मपाल जी ने पुस्तक में लिखे हैं, हम सब जानते ही होंगे, ब्यूटीफुल ट्री पुस्तक में उन्होंने लिखे हैं। लेकिन कुल मिलाकर शिक्षा के संदर्भ में यदि कहना है तो शिक्षा की जो महत्व है, यह भारत की भूमि हजारों हजारों वर्षों से हम जानते ही थे। और इसलिए एक शिक्षा के क्षेत्र के बहुत सारे आयामों को विकसित करने के एक योग्य प्रणाली, व्यवस्थाएं यहाँ प्रारंभ होकर सदियों तक उसके संचालन समाज ने किया। राजाश्रय मिला, लेकिन समाज ने, मठ मंदिरों ने, समाज के लोगों ने, सामान्य लोगों ने शिक्षा के लिए कुछ अपने कमाई के हिस्से देने के लिए सामने आए। समाज से शिक्षा की व्यवस्था को धारण करने के, संभालने के, उसके भरण पोषण करने के एक उत्तम व्यवस्था हमारे देश में रही है, जो ब्यूटीफुल ट्री में धर्मपाल जी ने विस्तार से चर्चा की है।